तो पूंट शागत है कि आपका में यह चनल पर आज हमा आपके लिए लेकर आफ है फ्रोटीन से भरबूर बहुत ही ज़्यादा है जो बच्छों से लेकर बड़ों तक बुड़ों से लेकर सभी को पसंदा आएगा और आपको भी बहुत ज़्याज पसंदा आएगा आपको आ सबस्phasis नाथते में वह गराती कि आप की आपने फारे के चर चलीए टाइम को बनाइख कि हम बतापंगि दमने के लिया मैं 250 ग्राइब जहाए बड़ा वाला होता है और आप इसे छोले प्रणिए चटनी भी आपके साथ सेयर करोंगी चटनी कसना आए तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना तो चलिए बिना टाइंग को वरबात कि चलते हैं गैस की तरह बनाते सुपर टेश्टी नास्ता तो फ्राइन आगे हैं गैस की तरह और हमने एक पैन लगखा है अर इस पैन में हम ढशेयर के एक बड़ा चंमड सवाश्र का तेल सवाश्रो zwevajno no Ghi वगयरा कुछ भी नहीं सरसो का सुध्व देशी देशी चली को बनाने के लिए यानि का बनाने के लिए यानि नास्ते का बनाने के लिए तो इस तरह तो त्वाष जूर देंगे गरम औ इस तरह से मोटा बटा चॉप कर लिया है और इसके डालने के बाद अब हम इसे डालेंगे जीरा तो जीरा हमें जड़ा डालना है ताकि अच्छा सा टेस्ट आए तो एक छोटा चमज जीरा और अच्छे से चलखने देंगे गैस का जो फ्लेम होना चाहिए वह हाई होना चाहि जब आए 10-12 है और इसको डालने के बाद अब हम इसे आड़ करेंगे पानी तो हमने 2 कफ वानी आड़ किया है और अब इसको अच्छे से बॉय हो जाने देंगे तो फ्रेंद देखिए बानी में बॉय लाना सुरू हो चुका है तो अब इसके हम डालेंगे एक चमज लार्म चमज, पॉर cent, अब इसके बाद में बाद इसंगे हल्दी आदा चमज छ मसाल अब पिर जा के बाद हम चाना मसाला बट नमक हमें जाना नहीं डालना है एक लिए तो फ्रेंड आप इसमें हम एक सीक्रेट मसाला डालेंगे जो आपके साथ सेयर कर रहे हैं तो इसमें हमने लिया है थो दो गार्लिक और धनिया मिर्च जिसको हमने इस तरह से सुखा चुका पेस लिया है यह हम डालेंगे से बहुत यह अच्छा टेस्ट आएगा और सौंपीस के अंदर में पीसी है और सारी शीजों को अच्छा से मिक्स कर लेंगे और बॉयल आने का वेज करेंगे तो फ्रेंड जब तक इसके अंदर बॉयल आता है हम चलिए फटापर चटनी के रेस्पी आपके साथ सेयर कर देते हैं तो इसे हम धीमेज में आधा पानी होने तक पक जब आपका तेल अच्छा से गरम हो जाए तक आपको वेट करना है तो दिखें तेल हमारा हलका सा गरम होचेका बहुत जोदा नहीं करना है सलसो के तेल को तो हम इसमें डालेंगे लसुल की तीन कलियां फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे अध्रक जो हमने इस तरह से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और अब इसके बाद हम इसको अच्छे से सॉटे करेंगे तो फ्रेंड इससे तरह से जब हो जब यह तो हमें डालना है गरम मसाला एक चमच खोड़ा सा रेड चिली पॉड़र तो आता चमझ रेड चिली फॉड़र की में करी चिली भी डाला है तो इसलिए रड़ चिली जाला महीं डालना हैEND है और इस सीवल नाटना को हमें तो मीडियम साइज के तो इस तरह से थोड़ा हम नमख डालाएं मुझने की कcasting अर्धान कुमाटा को अश्च से पका लेंगे और सारी टीजहों काम अश्च से पकाना ऑचाना है और थे शोश्ड़ का किसा भेड करना है पानी विलकुल भी नहीं जालना है फिर सहने वानच्रा Merci में तो सब्सक्राइब को मति में फॉत एक बन कर देंगा अवमिष इनके मट का इसके तरी ओंगा के अब हम उसकेल हां कि मतित्व है यहुट कि इसोठी हम इस규 हमा तो इसको सभारण है इसके अवह चपाए मुझ सपाइब कृट लिखे लिखे इसे से विप्सी जाल में टासर कर लते हैं और इस तरह 경우 निए थपा चनल अब पृण है अब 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 आधीक डाला थे पाई ढ लेंगे तो चलिए बना लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं तो फ्रेंड देखिए इस तरह से मैंने इसको पीस लिया है देखिए किता अच्छा से पीस गया है आप चलते हैं गैस की तरफ तो फ्रेंड आगे गैस की तरफ और हम तेल लेंगे एक चमज सरसो का और फैल में डालेंगे और इसे अच्छे से हीट हो जाने देंगे तो देखे तेल हमारा गरम हो गया हलका सा तो हम इसमें डालेंगे कड़ी लिव्स यानी कड़ी के पत्ते और डालने के बाद थोड़ा सा पीछे हट जाएंगे इसके बाद इसमें डालेंगे हेंग, छथाई चमज और एक चमज तो हम इस तड़के को अपनी चट्नी में टास्फर करेंगे रसम चट्नी जोड़ी आप इसे दांग दे लिए बहुत ज्या टेस्टी लगती है एक बार इस तरह से बना कर देखेगा तो आपको मदा देगा तो चलिए अब इससे टास्फर कर लेते हैं तो प्रेंड अब इस चुका है देख लीजिए कितना सुंदर लग रहा है आप चलिए दूसरा काम कर लेते हैं तो चट्नी रडी हो चुकी अब इससे हम साइडने रग देते हैं और चलते हैं पानी को देख लेते हैं जो हमने तड़का लगया था तो फ्रेंड देखिए तरका पक्षक के आधा ह हो चुका है और इस तरह से जो हमने दो का फानी रखा था वो जब एक वचे तो समझेए आपका तड़का अच्छे से राड़ी हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे कुछ चीजे तो सबसे पहले हम डालेंगे थोड़ी सी फ्रस हराधनिया जो हमने कट करके रखा है उसको डा थोड़ी सी कस्तूरी मेथी दालनेंगे लंशाद दो चुटकी और इस तरह से तड़का रैडी हो चुका है अब हम चने की तरफ आते हैं तो फ्रेंट चने हमने विगो के रखे ते उसको हम पानी को रिमोग करते इस तरह से मिक्सी जाह में डालेंगे जितने हमारे आप आधे का नास्ता हम अभी बनाएंगे इनकी चने जादा है यह लंशाद दो सो पचास ग्राम चने है और इस तरह से मैंने एक छोटी अली मिक्सी यानि कम से कम सो ग्राम ले लिया है और अब इसके अंदर हम कुछी या एट करेंगे तो फ्रेल अब इसमें हम डालेंगे अध तक मैंने यह ओषी अदे रिकिते सो पाकृषी मारे प्राइच करें जैतर हुआ होएं और मैं जो अहां चलते टरब कर रहा दोता है बिल्कुल तुलिया है और इस तरह सेके तैसे nodaने गैस द्टकेता कम करें तो आधा मेतली तनले लिया कचा VI Resistance 有 सब्सूंता पानी करने देंगे सारा का सारा देखे इस सी तरह से जितना हमारा था और यह 100 g लगवे हमने लिया है और 150 g मैं रख दिया है और इसे हम अच्छे से करेंगे इसको भी फोल्ज के रखेंगे जांगे तो कम से कम तीन से चार चमपशनी देना है और यह हमें एक को ठीक पलेना इस तरह से। और आज respectfully 11 करना है कीज इनन्हें परीय्ट एफ इसकोष भूनएं करेंगे तो इस तरह से जब यह थोड़ा सा थिकी होने लगेगा तो एक से दो मिनट हम इसे पकाएंगे फिर इसके बाद हम इसमें एक चीज आइड करेंगे तो पहले हम इसे मिक्स कर लेते हैं तो फ्रेंड एसे तरह से हमारा से और आधा यह पक गया है सीज जो फाकने लगता है तो फ्र होने लगता है तो अब इस पी इसमें डालेंगे चार से पांसच चावल गानेट हैंidenya के पार सुजीों डाल अगरा डाल सकतें सुजी डते इसमें वैlding होगी और सारी चीजों कर लिंगे और इस तरह से देखे यह एक आटे के फ़ूम में वा मैं इस तरह ही ऐसा तरह चाहिए चन हमारा अपंग घया लिगोंने किकलें ट उसनी अच्छ één, u अगर इसी वरतन जल लाता तो हम इससे टास्पर करके इसमें लख लिए अब यह ठालका से ठंडा हो जाएगा बहुत देरा ठंडा नहीं करना है तो फ्रेंट इस तरह से चूप आ रहे हैं तो अपने हाथों पर हम थोड़ा सा ते लगा लेते हैं आप कोई भी ते लगा सकते ज्यादा नहीं बस बिल्कुल नावात का और इसे अच्छा से ग्रेज कर लेते हाथों को और आप इसका अमाउंट लेंगे इतना जितना नीवू का आकार होता है उतना वड़ा लेना है और इसे हम इस तरह से लेंगे और इसे हम हलका हलका सा दबाएंगे हलके आँटों से और इस तरह से चिकना करेंगे और इसके हम साइडों को इस तरह से लॉक करेंगे इसे क्या होगा कि इसमें क्रैक नहीं आएगा आप इसे किसी भी शेव में मना सकते है मैं इसे बहुत इजी वे में में बना रही हूँ पटा फट बन जाएगा आपको ज़़ा ताम जाम करने कि दूरत नहीं क्योंकि यह खाले में इतना जड़ा टेश्टी होगा कि आपको इसके से कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा तो देखिए इस तरह से और बहुत ज़़ा है और कम और में बनाकर दिखाऊंगे आप लोगों तो रेडी हो चिका है और इसे हम बरतर में रख अब ऐसे बहुत कम और में बनाने वाल हुई कि मॉनिंग में आपको ज्यादा अधा खाना नहीं खाना चाहिए तो इस तरह से हम चली चलते की तरफ बनाते इसे तो धान आगे गए गैस की तरफ और मैंने एक पैन अवारा जो होना चाहिए वो जन दार होना चाहिए मच बड़ा वला जो 20 ग्राम है और इसको अच्छे से फैला लेंगे अपने फैन ने इस तरह से चारो तरह और इसमें हम इसे सलो फड़ाई करेंगे तो इसे धुआदार होने तक का वेट करना है तेल आप कोई भी इस्तमाल कर सकते हैं मैं सरसो का इस्तमाल कर रही हूँ आप यूज कर सकते हैं लेकिन अगर आप देसी तरीके से बनाने तो रिफाइन ओयल को मत इस्तमाल कीजिएगा आप सरसो के आइल से बनाएंगे तो देसी चने का यह बुखत ही अच्छा सोना पनाएगा और लंबे समय तक खराम होगा तो आप तेल को अच्छे से गरम हो जाने तब बनाएंगे तो फ्रैंट देखिए इस तरह से धुआ निकलना ही लगा है तब हम ग्यास के फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पार हम इसे अच्छे से शेकेंगे तो चलिए पड़ा-पड़ इसे राव देते हैं अगर आका फैल मतल स्था है तो आप लोग प्यादा मतल बटायेगा है अगर बड़ा है तो आप अज़स्ट कर करतें है इसके इंदर तो यह वाला हम दाल दख्रिए और यहां पे हम इक हम एक और लगाएंगे इससे साइ्नारे कर देंगे और लास्ट वाला भी यहां लगा अब इसे धीवे दिमें हुए 3 मिर्ट तर फ्राइब होने देना है यानि सलो फ्राइब होने देना है तो फ्रैंक 3 मिर्ट हो चुके हाँ यह टर्न करके देखते हैं इसका कलर तो दीखे दूसर साइब से अच्छा सा कलर आगया एक दों सुनहरा सा और इस तरह से हमें अविश इसकी साइब होले चेंज कर दिया है सारी और आपके चेंज दीया है और इसे मिने दूसरे साइब से ुखे अच्छा सा कलर रह Εं ये ठैल हो एक है इसे निकाल है Harald से निकाल बना कर आप इसे तुरंत से लिए दुबारा खा सकते दसे पंदा दिन ते बिलकुर भी खराने होगा और यह चटनी के साथ खाएंगे तो आपको मज़ा जेगा तो कैसे लगे आपको यह वीडियो कमेंट रॉक्स में जरूर बताइएगा और रस्पी अगर पसंद आई तो व हो ती आठान डेश्वी के साथ बहें टीक केर और टीक किर